चलो दोस्तों, शुरू करते Kali Kanthi वज्रा का अगला भाग है। दोस्तों, ध्यान से सुनना, बहुत दिलचस्प है ये। वज्रा के लिए वर्षों दिन रात तड़पी, इसलिए इसे प्राप्त करके रहूँगी मैं। Bhokal चाहे इसके लिए मुझे तुम्हारे लहू से होली ही क्यों न खेलनी पड़े। जब तक मेरे सीने में एक भी सांस और नसों में बहता लहू का एक भी कतरा बाकी है, तू वज्रा की परछाई को भी नहीं छू पाएगी दुष्टा। वज्रा लेकर पाताल लोक की तरफ बढ़ता Bhokal अपनी तरफ बढ़ते खतरे से पूर्णत बेखबर। खतरे ने सवाई अपनी खबर दे दी Bhokal को। अब संभला Bhokal, लेकिन देर हो चुकी थी। वो भयानक आदमखोर समुद्री जीव, उफ। लेकिन सिर्फ एक पल के लिए, क्योंकि अगले पल ही उसे ध्यान आया उसके अपने हाथों में थमी प्रलय का वज्रा। जब वज्रा साथ हो तो डर की क्या बात है। सिर्फ वज्रा को उछालने भर का काम किया Bhokal ने, बाकी सब अपने आप हो गया। अपने आप भयंकर रूप ले लिए वज्रा नामक से एकमात्र इच्छाधारी हथियार ने, और अपने आप ही कट कट कर बहने लगे हुए घातक समुद्री जीव। समुद्री जीवों के लहू से लाल लाल और लाल होता चला गया समुद्र का पानी। और तब जब अपने काम को बखूबी अंजाम देकर वापस Bhokal के हाथों में जो आ गया वज्रा, तो बिना किसी के भेजे इतने भयंकर समुद्री प्राणी कैसे आ पहुंचे मुझ तक? जरूरी है किसी की शरारत है, मगर किसकी? हमारी। लेकिन तुम इसको शरारत नहीं शैतानियत बोलो Bhokal. अरे धुर्मकाल, वज्रकली और चंबा, लेकिन तुम हमें मौत का दूत बोलो Bhokal तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वज्रा पर झेला Bhokal ने अपनी तरफ बढ़ते हर वार को। Bhokal को मारने का अरमान अपने सीने में ही दफन किए न जाने कितने शैतान इस फनी दुनिया से विदा हो गए। ठीक उसी तरह तुम तीनों को भी विदा हो गए आज इस दुनिया से। दूर लहरा उठे तीनों, और, और अब, अब Bhokal ने उछाल दिया वज्रा उनकी तरफ। अपने अपने मृत्यु देवता को याद कर लो दुष्टों, क्योंकि अपने निशाने को भेदे बिना वज्रा कभी वापस नहीं लौटा है। उफ। भय से थर थर कांप उठे वज्रकली, चंबा और धर्मकाल। मौत की कालिख अपना डेरा जमाती चली गई उनके चेहरे पर। घातक रूप लेकर वज्रा जो बढ़ रहा था उनकी जीवन लीला समाप्त करने के लिए, लेकिन सफल हो जाता वज्रा उससे पहले ही हो गया घोर चमत्कार। जाने कहाँ से आई वे किरणें कवच बनाती चली गई उनके लिए। किरणों के अभेद सीने से टकरा कर वापस लौटा वज्रा। जा पहुंचा स्तब्ध खड़े Bhokal के हाथ में। इधर किरणों का वह घेरा ध्रुमकाल, वज्रकली और चंबा को लेकर तूफान की तरह वहां से रवाना हो गया। Bhokal के मस्तिष्क में बज उठी प्रश्नों की बारात। कहाँ से आई थी वे किरणें और हम और उन तीनों को बचाकर कहाँ ले गई? काफी देर तक सोचते रहने के बाद भी जब Bhokal कुछ न सोच सका तो बढ़ चला अपनी मंजिल की तरफ। इस समस्या के बारे में बाद में सोचूंगा, पहले पाताल लोक पहुंचूं। जाने पाताल हत्यारा ने वहां कैसा कहर मचा रखा होगा मेरी तलवार के बल पर। इधर मुंह और आंखें फाड़े चंबा, वज्रकली और ध्रुमकाल देख रहे थे उसे जो थे महागुरु Bhokal. है आप तो आपने बचाया हमें Bhokal के हाथों।
बड़े ही शांत एवं गंभीर स्वर में बोले महागुरु, हाँ हमने ही बचाया तुम्हें शांति के उस पुजारी के हाथ, और जानते हो हमने ऐसा क्यों किया? इसलिए क्योंकि संतान मोह में, संतान मोह ने अंधा कर दिया था हमें। अपने ही खून को व्यर्थ ही बहता नहीं देख सकते थे हम, इसलिए ना चाहते हुए भी हमें अपनी शक्तियों के साथ अपनी गुफा से बाहर आना पड़ा। लेकिन अगर तुम बाज नहीं आओगे तो ऐसा ज़्यादा समय के लिए नहीं कर पाएँगे हम। तुमने अपने इष्ट उद्देश्य, तुमने अपने दुष्ट उद्देश्य को अपने मनों से नहीं निकाल फेंका तो वह दिन ज़्यादा दूर नहीं जब Bhokal तुम्हारी आत्माओं को तुम्हारे शरीर से निकाल फेंकेगा। दहाड़ उठा चंबा सुनकर महागुरु Bhokal की बात। अपने प्रिय शिक्षक Bhokal की ताकत पर आपको जरूरत से ज़्यादा गर्व हो गया पिताश्री, लेकिन आपका यह गर्व उस दिन चूर चूर हो जाएगा जब हम Bhokal की लाश को आपके कदमों में डाल देंगे। चिंता छलकने लगी महागुरु के स्वर में। यानी तुम अपने दुष्ट कार्यों और शैतानी इरादों को नहीं त्यागोगे? नहीं, हरगिज नहीं। इतना कहकर फिर वह वहां खड़े नहीं रहे थे तीनों। आओ हम चले अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए पाताल लोक, जहां Bhokal वज्रा लेकर गया है। उफ, काश इन तीनों को पैदा होते ही गला घोट दिया होता हमने। पाताल लोक जिसके जर्रे जर्रे के कान को जर्रे जर्रे के कान को फाड़ डा, फाड़ डाले दे रहे उस शख्स के हलक फाड़ ठाके जो कहका लगा कहलाया जाता है पाताल हत्यारा। आहा, इस तलवार के बल पर ऐसा कहर मचाएगा पाताल हत्यारा कि उसका नाम सुनकर थर्रा उठेगा पर्वतों का भी कलेजा। आहा, अचानक उस कड़कती कड़कती आवाज में दम तोड़ते चले गए पाताल हत्यारे के ठाके। उससे पहले ही मैं तुम्हारे कलेजे को चाक कर डालूंगा। पाताल हत्यारा Bhokal, हाँ मैं तुम्हारी मौत का इंतजाम करके वापस लौटा हूं। मैं पहचान इसे पाताल हत्यारे, वज्रा है यह वज्रा, तेरी मौत। इन खिलौनों से तू मुझे मत डरा Bhokal. मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि जब तक तेरी तलवार मेरे हाथ में है, मैं विश्व के हर हथियार को न केवल मुकाबला कर सकता हूँ बल्कि उसकी धज्जियां भी उठा उड़ा सकता हूँ। वज्रा के सीने से टकराया Bhokal की तलवार का वार। वातावरण के कानों के पर्दे फाड़ने पर उतारू हो गई दो महाशक्तिशाली हथियारों की टंकार टनाक। वज्रा को अपने हाथ में रखकर ही लड़ना होगा मुझे, क्योंकि मेरे फेंकने के साथ ही यह प्रलयकारी बन जाएगा और पाताल हत्यारा के साथ साथ मेरी तलवार को भी नष्ट कर देगा। हथियारों के कुशल चालक थे पाताल हत्यारा और Bhokal, लेकिन Bhokal हथियार चलाने के साथ साथ चला रहा था अपना दिमाग भी। पाताल हत्यारा के हाथ से तलवार छुड़वाने के लिए मुझे एक पल का अवसर मिलना चाहिए और वह अवसर मुझे दिला सकता है यह वह पेड़। लड़ते लड़ते पेड़ के ठीक सामने जा पहुंचा Bhokal. अब ठीक है, अब इसे देना चाहिए तलवार का एक भरपूर वार करने का सुनहरा अवसर। जानबूझकर लड़खड़ाया Bhokal और मिल गया पाताल हत्यारा को वार करने का सुनहरा अवसर। अब तेरी गर्दन गई रे Bhokal.
हुआ भरपूर वार। पेड़ के मोटे तने में ऐसे प्रवेश करती चली गई Bhokal की तलवार जैसे मक्का में गर्म छुरी, जैसे मक्खन में गर्म छुरी। और ठीक उसी पल Bhokal के हाथ से विद्युत सी क्रोधी, मेरी गर्दन की नहीं अपने हाथ की चिंता कर हत्यारे, और खचाक धड़ से जुदा होकर तलवार से ही चिपके रह गए पाताल हत्यारा के हाथ। पेड़ से जुदा होकर तलवार से चिपके रह गए पाताल हत्यारा के हाथ। फड़फड़ा उठा जल बिना मछली की भांति पाताल हत्यारा। बहुत पीड़ा हो रही है न हत्यारे, ले तेरी सारी पीड़ा दूर के देता हूं मैं। नहीं, इस बार इस बार उड़ा कर पाताल हत्यारा की गर्दन Bhokal की तरफ बढ़ा वज्रा। पीछे से पड़ी एक तेज ठोकर ने दूर उछाल दिया उसे, लेकिन Bhokal उसे थामने के लिए अपने पैरों पर खड़ा न रह सका। पीछे से पड़ी एक तेज ठोकर ने दूर उछाल दिया उसे और दो मजबूत हाथों ने थाम लिया वज्रा। हैरान हो गया Bhokal सामने का दृश्य देखकर। और तुम तीनों? हाँ Bhokal, अपने उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए हम तुम्हारे पीछे यहाँ भी आ गए। और देख, वज्रा को प्राप्त करने का एक उद्देश्य तो हमने पूरा कर भी लिया है। बाकी रहा मेरा तुम्हारा शिक्षा, तुम्हारी शक्ति पर प्राप्त शक्ति पर प्राप्त करने और चंबा का तुम्हारी टुकड़ों में बटी लाश देखने का उद्देश्य, तो वह भी वज्रा के बल पर अभी पूरा हो जाएगा। नागिन सी फुफकार उठी वज्रकली। धुर्मकाल, फेंक दो वज्रा, उतार दो Bhokal की गर्दन, अभी लो। लेकिन ना धुर्मकाल वज्रा उठा सका और ना किसी का उद्देश्य पूरा हो सका, क्योंकि उसी पल घेर चुकी थी उन्हें न जाने कहाँ से आई वह अग्नि ज्वाला, जो उनके हलक से चीखें उबालती चली गई थी। बचाओ, हम मर रहे हैं, आ मैं जल रहा हूँ, बचाओ। चीखते हुए तीनों को जो दिखाई दिया अग्नि ज्वाला फेंकने वाला, तो उस दशा में भी चौंक पड़े सभी। आप पिताश्री, आप, ये अग्नि हमारी जान ले लेगी, पिताश्री बचा लो हमें। हैरानी की हर सीमा से अधिक बढ़कर हैरान था Bhokal. वज्रकली, धुर्मकाल और अचंभा महागुरु की संतान उफ भूत बने खड़े महागुरु Bhokal ने स्वयं को बचाने की गुहार तब तक करते रहे वे तीनों, जब तक जलकर राख ना हो गए। झलक आया महागुरु की आंखों में आंसू का समुंदर। काश के तुम अन्याय और पाप के रास्ते पर ना चले होते, काश के तुम इंसाफ और मानवता के रक्षक Bhokal के दुश्मन ना बने होते, तो हम तुम्हें मौत के नहीं अपने गले लगाते। महागुरु के चरणों से लिपट गया Bhokal. आप महान है महागुरु, आप मेरे लिए अपने खून का ही खून, आपने मेरे लिए अपने खून का ही खून बहा डाला। दर्द भरी मुस्कुराहट खेल गई महागुरु के अधरों पर। तुम जैसे न्याय और ब्राह्मण के रक्षक के प्राणों की रक्षा करने के लिए हम तीन क्या तीन लाख संतानों को भी हंसते हंसते अपने हाथों से कुर्बान कर दे। किसी अबोध बालक की तरह महागुरु से लिपट गया Bhokal. महागुरु पुत्र। फिर महागुरु ने Bhokal को सौंप दिया वज्रा।
अभी न्याय और धर्म की लड़ाई समाप्त नहीं है पुत्र, इसे अभी अपने पास ही रखो, जैसी आपकी इच्छा महागुरु। वज्र हाथ में थाम कर अभी संभला भी न था Bhokal की। अचानक नहा उठी किरणों की उस बारिश ने, बारिश से रे, अचानक नहा उठा किरणों की उस बारिश से रे, और देखते देखते हो गया गायब। वज्रा के साथ Bhokal गायब हो गया, मगर कहाँ? दृढ़ता की कई परतें चढ़ती चली गई महागुरु के चेहरे पर। Bhokal का इस तरह गायब हो जाना किसी बहुत बड़े रहस्य की तरफ इशारा कर रहा है और हमें उस रहस्य का पता जल्द से जल्द लगाना है। इधर Bhokal, जाने किसने और कहाँ से फेंकी थी वह किरण, मुझे इस अद्भुत स्थान पर ले आई है। तभी सवालों के जवाब के रूप में नजर आई Kali Kanthi, मैं तुम्हें यहाँ लेकर आई हूँ Bhokal। वो आप, आपके पास तो वैसे ही आपको, वो आप, आपके पास तो मैं वैसे ही आपको धन्यवाद देने आने वाला था, क्योंकि अगर आप वज्रा का पता नहीं बताती तो ना मैं पाताल हत्यारा को मार पाता और ना ही अपनी तलवार वापस प्राप्त कर पाता। अचानक शैतानियत भरती चली गई Kali Kanthi के स्वर में। मात्र धन्यवाद से काम नहीं चलेगा Bhokal, धन्यवाद के साथ मैं वज्रा भी चाहती हूँ तुमसे। चूंका Bhokal, वज्रा, लेकिन वज्रा का क्या करोगे आप? मैं भी तुम्हें पता, ये भी तुम्हें पता चल जाएगा Bhokal, पहले वज्रा तो सौंपो मुझे। खतरे की घंटियां से बजने लगी Bhokal के मस्तिष्क में। भेद सावधानी भरे स्वर में बोला वह, नहीं नहीं, यह बहुत घातक हथियार है, मैं इसे किसी को, किसी को भी नहीं दे सकता। जहर बढ़ता चला गया Kali Kanthi के स्वर में Bhokal का इनकार सुनकर। लहू के सुर्ख रंग से रंगती चली गई उसकी आंखें। मुझे वज्रा चाहिए Bhokal, हर हाल में चाहिए। Bhokal की आंखों में प्रवेश करती चली गई Kali Kanthi की आंखों से निकली हुई सम्मोहक किरण और आज्ञाकारी बालक बनता चला गया Bhokal। आपको वज्रा चाहिए ना, ये लो, ये ले लीजिए। वज्रा चाहिए ना, ये लीजिए। वज्र हाथ में आते ही एक गमन भेदी हटास कर उठी Kali Kanthi। Kali Kanthi, हाँ वज्रा की स्वामिनी बन गई हूँ मैं, अब खैर नहीं महागुरु Bhokal की, अब खैर नहीं। आहा, वज्रा से आप महागुरु Bhokal को क्यों समाप्त करना चाहती हैं? क्या बिगाड़ा उन्होंने आपका? कहर बरसने लगा Kali Kanthi के मुख से। मेरी दुनिया बिगाड़ी है उसने, मेरे उस पिता का हत्यारा हुआ जिसे अपना सब कुछ समझती थी मैं। आपके पिता कौन थे? आपके पिता कंजूरा, कंजूरा नाम था उसका, कंजूरा नाम था उनका, जो वर्षों पहले परिलोक की परियों पर अपना अधिकार जमाने निकले थे। लेकिन उस महागुरु ने इस वज्रा से, हाँ इस वज्रा से ही संहार किया था उनका।
बहुत छोटी थी मैं उस समय जब मुझे अपने पिता के संहार की सूचना मिली। उसी उम्र में प्रतिज्ञा की मैंने, मेरे पिता के हत्यारे महागुरु Bhokal, जब तक अपने हाथों से तुझे मौत देकर तेरी लाश को अपने कदमों तले ना रोन डालूँगी, तब तक चैन से नहीं बैठूँगी। मेरी अटल प्रतिज्ञा सुनकर पास ही खड़े मेरे गुरु मंजोला चिंतित स्वर में बोले, तुमने ऐसी प्रतिज्ञा कर डाली है पुत्री जिसे तुम कभी पूर्ण नहीं कर सकती। क्यों गुरुदेव, क्यों? क्योंकि महागुरु Bhokal महाशक्तिशाली शक्तियों के स्वामी है और उनकी शक्तियों की काट एक ही शक्ति है और वह शक्ति है वज्रा। और वज्रा को प्राप्त करना असंभव है क्योंकि वज्रा रखा नरक जाल में और दुष्ट प्रजात पर्वतियों के मनुष्य का मनुष्यों का नरक जाल में पूछना असंभव है। लेकिन अपने सीने में धधकती बदले की आग को ठंडा नहीं होने दिया मैंने। प्रयास में जुट गई मैं। वर्षों के प्रयास के बाद सफलता तो नहीं मिली मुझे, हाँ ये खबर जरूर मिली कि महागुरु Bhokal की मृत्यु हो गई। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। धूल दूसरी धूल दूसरी तो हो गई मेरी सारी उम्मीदें, लेकिन फिर भी हार नहीं मानी मैंने। तू मर गया महागुरु, लेकिन तेरा पीछा भी नहीं छोड़ूँगी। अपना बदला लेगी आत्मा से, अपना बदला तेरी आत्मा से लूँगी मैं। इस तरह जारी रहा मेरा प्रयास। और तब जब तक मैं जब तब मैंने सुना कि तुम परिलोक पहुँच गए हो तो मुझे लगा कि तुम मेरा उद्देश्य पूरा कर सकते हो। फिर क्या था, मैंने तुम्हारे द्वारा वज्रा प्राप्त करने की योजना बनानी शुरू कर, कर दी, जिसके तहत सबसे पहले मैं अपनी शक्तियों से तुम्हारी तलवारों को तलवार को खींचकर इस तरफ इस तरह पाताल लोक लाया कि वह सीधी पाताल हत्यारा के हाथ में जा पहुँची। और फिर जब तुम उस तलवार को लेने वहां पहुंचे तो मैंने तुम्हें अपने जाल में फंसाकर वज्रा लेने के लिए भेज दिया। आज सफल हो गई है मेरी योजना, आज वज्रा प्राप्त करने में सफल हो गई हूँ मैं। अब महागुरु Bhokal से अपना बदला लेने में मैं भी जल्दी सफल हो बदला लेने में भी जल्दी सफल हो जाऊंगी मैं। उसी पल Bhokal ने कर दी वह प्रत्यक्ष हरकत जिसका गुमान Kali Kanthi को सपनों में भी न था। धड़ाक, ऐसा कभी नहीं होगा दुष्टा, कभी नहीं। अविश्वास, अविश्वास और अविश्वास नजर आ रहा था Kali Kanthi के चेहरे पर। तुम मेरे सम्मोहन जाल में नहीं फंसे थे Bhokal? <clears throat> नहीं, क्योंकि जिस समय तुम मुझे सम्मोहित करने की कोशिश कर रही थी मैंने अपने शरीर के सभी स्नायुओं को शून्य में पहुंचा दिया था और इस तरह मैं सम्मोहित होने से बच गया। लेकिन तुमने सम्मोहित होने का ढोंग क्यों किया? तुम्हारी असलियत जानने के लिए मैं जानना चाहता था कि आखिर तुम वज्रा प्राप्त करना क्यों चाहती हो और क्या दुश्मनी है तुम्हारी महागुरु Bhokal से। और अब चूंकि मैं तुम्हारा उद्देश्य जान चुका हूँ इसलिए मैं अपने जीते जी उसे हरगिज पूरा नहीं होने दूंगा। कुर हंसी हंसी Kali Kanthi, तुम मुझे रोक सकते हो, ये गलत फहमी है तुम्हें, इसलिए हो ये गलत फहमी तुम्हें इसलिए हो गया Bhokal कि अभी तुम Kali Kanthi को अच्छी तरह नहीं जानते। लो देखो मेरा असली रूप।
इस पल, एक पल के लिए भौचक्का सा रह गया Bhokal Kali Kanthi के उस रूप को देखकर। हाँ हाँ बोलो Bhokal, क्या तुम रोक पाओगे मुझे? उफ, इतना भयानक रूप। सिर्फ़ भयानक ही नहीं, Bhokal सौरनायक भी चटर कटर रहा, हद से ज़्यादा खतरनाक। Bhokal को संभलने का कोई भी मौका नहीं दे रही थी Kali Kanthi. तड़प Bhokal, तड़प ज़िंदगी के लिए, तब तक तड़प जब तक तुझे मौत नहीं आ जाए। पीड़ा से तड़पता रहा Bhokal तब तक, और जब बेहोश होकर नीचे ना, और जब तक बेहोश होकर नीचे ना आ गिरा। दरिंदगी से भर उठी Kali Kanthi की आँखें। वज्रा से तेरी लाश को सैकड़ों टुकड़ों में काटूँगी Bhokal, लेकिन वज्रा लेकर वापस लौटती हूँ मैं, अभी वज्रा लेकर वापस लौटती हूँ मैं। वज्रा को लेने चल पड़ी Kali Kanthi. जब नीचे पहुँची तो स्तब्ध रह गई। अरे वज्रा कहाँ गया? यही तो गिरा था। तेरे अपवित्र हाथों में वज्रा पहुँच जाएगा, सोच कैसे लिया दुष्टा? महागुरु Bhokal. हाँ, Bhokal के कंठ से निकलने वाली चीख को सुनकर उसके लिए मददगार और तुम्हारे लिए मौत बनकर पहुँचे हैं हम। ज्वालामुखी से फट पड़ी Kali Kanthi. मुझ तक पहुँचने से पहले मेरे शैतान सेवक तुम्हारी आत्मा को नरक की अग्नि में धकेल देंगे महागुरु। वज्रा के सामने तुम जैसी तुम ऐसी बचकनी हरकत करोगे ये हमने नहीं सोचा था Kali Kanthi. वज्रा जो उछाला महागुरु ने तो Kali Kanthi के शैतान सेवकों का नाश करके ही वापस लौटा। इस बार वज्रा का निशाना थी Kali Kanthi. तुम जैसी पापिन को जीवित छोड़ना अन्याय होगा। भय हावी होकर होता चला गया Kali Kanthi पर। चीख उबलती चली गई उसके कंठ से। नहीं, रहम रहम शब्द था ही नहीं वज्रा के शब्द कोश में। एक ही शब्द जानता था वो, वो तो सिर्फ और सिर्फ अपने दुश्मनों का विनाश। देर से इसी पाप और पापी का अंत होता जरूर है। अब हम देखते हैं Bhokal को। ऊपर पहुंचकर Bhokal को होश में लाए महागुरु। महागुरु आप ठीक तो है ना महागुरु? हाँ पुत्र हम ठीक हैं। Kali Kanthi का क्या हुआ? उसे उसके कर्मों की सजा मिल चुकी है। अपने मृत्यु देवता के पास अपने कुकर्मों का हिसाब देने पहुँच चुकी है वह। आओ पुत्र अब हम परिलोक वापस चले। परिलोक स्वर्ग को भी मात कर रही थी उस, जिसकी सुंदरता। और इसका श्रेय जाता था तुरीन और शक्तिशाली को, जिन्होंने परी और परों के साथ मिलकर परिलोक को वर्तमान रूप देने के लिए रात दिन मेहनत की थी। आँसू भर आए थे Bhokal की आँखों में परिलोक के उस रूप को देखकर। सब कुछ वर्षों पहले जैसा अगर किसी बात की कमी है तो बस माँ की, जिनकी तस्वीर आज भी मेरे सीने में याद बनकर बसी हुई है। महागुरु ने सांत्वना दी Bhokal को। मैं जानता हूँ कि तुम क्या सोच रहे हो पुत्र, लेकिन तुम्हें सब भूलकर ब्राह्मण की भलाई के कार्य में लग जाना होगा, क्योंकि यही तुम्हारा धर्म है और यही तुम्हारा कर्तव्य है। आँसू पोंछ डाले Bhokal ने। फिर महागुरु ने प्रकट की Bhokal की ढाल। यह रही तुम्हारी ढाल जो दुर्मकाल की मृत्यु के पश्चात सवई हमारी गुफा में पहुँच गई थी।
अब तुम वापस पृथ्वीलोक जा सकते हो। हम चलते हैं वज्रा नामक इस प्रलय को वापस नरक जाल में रखने के लिए। अदृश्य होते चले गए महागुरु। शक्तिशाली की तरफ़ पलटा Bhokal और कृतज्ञ स्वर में बोल उठा, परिलाख परिलोक को वर्तमान स्वरूप प्रदान करने के लिए तुमने अपना अमूल्य सहयोग देकर हम पर जो एहसान किया उसे हम मरते दम तक नहीं भुला पाएँगे मित्र। कोई भी मित्र अपने मित्र को सहयोग देकर एहसान नहीं करता Bhokal, वह तो मित्र और मित्रता के प्रति उसका कर्तव्य होता है। सभी से, सभी ने एक दूसरे को अनुत्तर से विदाई दी। अच्छा मित्र अब जो आवश्यक अच्छा मित्र जब भी आवश्यकता पड़े याद करना, शक्तिशाली सिर के बल चलता हुआ तुम्हारे पास पहुंचेगा। समाप्त दोस्तों, ये थोड़ी कहानी आप पढ़ सकते हैं, पढ़ना चाहे तो पॉज करके। इसके अगले भाग में फिर मिलेंगे अतिकुर और सुतान के साथ। अगली चित्रकथा ज्वाला शक्ति, वो भी पढ़ेंगे दोस्तों।